Hello guys, welcome to Wanderlust Wanderlust के आज के इस एपिसोड में मैं आपको जयपुर में एक बहुत ही स्पेशल जगह पे ले जाने वाली हूँ, जिसे बनवाया है मीडिया हाउस ने। जी हाँ, आप अभी तक समझ ही गए होंगे मैं कहाँ की बात कर रही हूँ। इसे जयपुर का दूसरा हवा महल भी कहा जाता है। जयपुर के अंदर ये जो लोकेशन है ये काफ़ी ज़्यादा फेमस हो चुकी है। इंस्टावर्दी फोटोज़ और वीडियोस के लिए ये जगह जानी जाती है और जितने सारे इन्फ्लुएंसर्स हैं यहाँ पर आते हैं। प्री वेडिंग शूट भी यहाँ बहुत ज़्यादा होता है। और मैं आपको इस गेट के बारे में सब कुछ डिटेल से बताने वाली हूँ। ये जयपुर का नवा गेट भी है और यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं, कैसा होने वाला है ये लोकेशन। ये एक परफेक्ट चिलिंग पॉइंट है। यहाँ पर आप पिकनिक मना सकते हैं, बैठ सकते हैं, अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं, जॉगिंग कर सकते हैं। तो चलिए वहीं चलकर देखते हैं कि कैसा होने वाला है ये पत्रिका गेट। Let's go.
तो हम पहुंच चुके हैं पिंक सिटी जयपुर और आज मैं आपको दिखाने वाली हूं एक बेहद शानदार सी लोकेशन जिसका लैंडमार्क बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेंट होने वाला है और ये जगह लोकेटेड है jawahar circle के पास में। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही पकड़ा, ये है पत्रिका गेट जिसका डिज़ाइन और आर्किटेक्चर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होने वाला है। इसके ब्राइट कलर्स और इंट्रिकेट कार्विंग्स देखने वाले को अट्रैक्ट करते ही करते हैं। तो चलिए चलते हैं पत्रिका गेट, लेकिन इससे पहले आप ये देखिए, ये है हमारा मार्बल गेट। यहाँ से हम एंट्री लेंगे, आप चाहें तो सामने से भी जा सकते हैं, पर ये मार्बल गेट को देखते हुए हम चलेंगे पत्रिका गेट की तरफ। पूरा का पूरा सर्कल घुमाऊंगी मैं आपको यहाँ पर, क्योंकि इस सर्कल के अंदर होने वाली हैं कई सारी चीज़ें। यहाँ पर म्यूजिकल फाउंटेन और जॉगिंग वगैरह के लिए जितनी भी जगह है सारा कुछ घूमते हुए हम चलेंगे पत्रिका गेट की तरफ, जहां जाने पर आपको ऐसा लगेगा जैसे आप किसी पेंटिंग के अंदर चल रहे हों। गेट के अंदर ही अंदर इतने सारे कॉलम, आर्च और rajasthan का हेरिटेज और कल्चर है जो ब्यूटीफुली rajasthan को डिपिक्ट करता है। तो यहाँ फोटोग्राफी करने के लिए बहुत ही सुंदर सुंदर स्पॉट हैं। चलिए चलते हैं ये पत्रिका गेट के लिए, लेकिन इससे पहले हम घूमते हैं इस सर्कल के आसपास, निकलते हैं इस गेट से। और जो बहुत ही खूबसूरत मार्बल का गेट है, आप देख सकते हैं कि ये जो गेट है ये पूरा स्काई के साथ कितना खूबसूरत लग रहा है, कितना फोटोजेनिक लग रहा है। ये जो jawahar circle है ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और काफ़ी ज़्यादा बड़ा पार्क है, जो एशिया के सबसे बड़े सर्कल पार्क के रूप में भी जाना जाता है। ये जो पार्क है जयपुर के मालवीय नगर एरिया में लोकेटेड है और जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से बहुत ही ज़्यादा पास में है। तो ये शहर का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और पॉपुलर स्पॉट भी है। jawahar circle पार्क अपनी मनमोहक हरियाली, सुंदर सा फाउंटेन और वॉकिंग पथ के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर है। तो इस पूरी जो ग्रीनरी है इसका मज़ा लेते हुए हम वॉक करेंगे इस पूरे पथ में, जहां आपको मिलते हैं काफ़ी खूबसूरत से पेड़ और यहाँ हर तरफ पक्षियों के लिए दाना पानी की व्यवस्था है जो मुझे काफ़ी पसंद आई, क्योंकि ये जो हरियाली है इसके साथ पक्षियों की चहचहाहट इस जगह को और ज़्यादा ब्यूटीफुल बना देती है। यहाँ मॉर्निंग वॉक और योगा के लिए काफ़ी खासा इंतज़ाम है, जहाँ आप घूम सकते हैं, मॉर्निंग वॉक कर सकते हैं, जॉगिंग के लिए अलग ट्रैक है। लोकल लोग हों या फिर हों टूरिस्ट, ये सब के लिए एक फेवरेट स्पॉट तो बन ही जाता है। इस पार्क को बहुत ही ब्यूटीफुली डिज़ाइन किया गया है। यहाँ पर आप सौ से ज़्यादा प्रजातियों के पेड़ देख सकते हैं। जगह जगह पेड़ों को व्यवस्थित ढंग से गार्डनिंग बहुत अच्छी की गई है और उन पे बेलों वगैरह की व्यवस्था की गई है कि किस तरह यहाँ पर बेलों को चढ़ाया जाए। तो ये सिर्फ इन्वायरमेंट के लिए ही नहीं बल्कि हम सभी की आंखों के लिए भी बहुत ही अच्छी ट्रीट है। यहाँ पर जो भी नेचर लवर्स हैं वो आ सकते हैं। ये बहुत ही विशाल सर्कल है और यहाँ लोग बैठकर बड़े आराम से चिल कर सकते हैं। ये पार्क के चारों तरफ एक जॉगिंग ट्रैक है जहाँ पर आप अपना घूम सकते हैं, जॉगिंग कर सकते हैं। अपने जो मॉर्निंग रूटीन है यहाँ से शुरू करेंगे तो आपका दिन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत जाएगा। jawahar circle सिर्फ चिलिंग स्पॉट ही नहीं है बल्कि यहाँ पर कल्चरल प्रोग्राम और मेले वगैरह भी किए जाते हैं, जिससे ये जगह और ज़्यादा वाइब्रेंट होती होगी। आप लोग पूरे परिवार के साथ यहाँ पिकनिक मनाने आ सकते हैं। बच्चों के खेलने के लिए बहुत सारी खुली जगह है और आप बिल्कुल निश्चिंत होकर अपने बच्चों को खेलने दे सकती हैं। अगर आप नेचर के बीच बैठना चाहते हैं, कुछ समय बिताना चाहते हैं, खुद को रेजुवेनेट करना चाहते हैं, अपने लिए कुछ टाइम चाहते हैं, मेंटल पीस चाहते हैं, तो ये बेस्ट जगह है patrika gate. patrika gate के आसपास सब कुछ है, यहाँ पे खाने पीने की चीज़ें भी मिल जाती हैं, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आप यहाँ आएँ तो कंफर्टेबल शूज़ में आएँ, क्योंकि काफ़ी बड़ा मैदान है, आप काफ़ी दूर तक चल सकते हैं, काफ़ी सारा घूम सकते हैं यहाँ पर। और अगर आप जयपुर में हैं तब तो आपके लिए ये सबसे ज़्यादा शांति और सुकून की जगह है। अगर आप जयपुर में नहीं रहते हैं तो जब भी आप जयपुर विज़िट करते हैं, जो लोग भी हमारी तरह बाहर से आकर जयपुर विज़िट करते हैं उनके लिए ये जगह तो बनती ही है। और ये रहा यह हमारा म्यूजिकल फाउंटेन। नाइट में इसमें लाइट्स जलती हैं और बहुत अच्छा म्यूज़िक चलता है जो हर दिन बिल्कुल अलग-अलग बजाया जाता है। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार हो सकता है, यहाँ पर आपके लिए एक मज़ेदार एक्टिविटी हो सकती है। तो ये कुछ इस तरह का यहाँ पर एक टेंपल है, पानी पीने की जगह है, यहाँ पर आपको वॉशरूम्स भी मिल जाते हैं। अगर आप अपनी बॉटल रिफ़िल करना चाहते हैं तो ये मंदिर के आसपास आपको पानी मिलता है, इससे आप रिफ़िल कर सकते हैं। चिड़ियों के लिए हर जगह कितनी खूबसूरत सी जो पानी की व्यवस्था की गई है और उनके रहने के लिए कितने खूबसूरत खूबसूरत पेड़ हैं। तो ये जगह मुझे तो चिलिंग के लिए परफेक्ट लगती है। ये जगह पे आप बैठ के बहुत ही शांति, सुकून, शहर की भीड़ भाड़ से दूर, आप शहर में ही हैं फिर भी आप अपने आप को शहर की भीड़ भाड़ से दूर एकदम सुकून में फील करते हैं। अपने लव्ड वंस के साथ इस जगह पे आना तो बनता ही है। जैसे कि मैं आपसे कह रही थी कि इस पार्क में आप अपने परिवार के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ पिकनिक मना सकते हैं। तो प्लीज़ यहाँ पिकनिक मनाइए, पर कचरा बिल्कुल नहीं छोड़िए, अपना कचरा साथ लेके जाइए क्योंकि ये जगह कितनी सुंदर लग रही है, तो इसे प्लीज़ स्पॉइल मत करिएगा। यहाँ पर अगर आप घूम रहे हैं तो प्लीज़ एनवायरनमेंट को नुकसान बिल्कुल मत पहुँचाइए, खुद भी खुश रहिए और यहाँ पर रहने वाले इन जीव जंतुओं को भी खुशी से रहने दीजिए, क्योंकि ये पार्क इतना मनमोहक है, इतनी ज़्यादा यहाँ पे हरियाली है। यहाँ पर ये जो फाउंटेन है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अभी ये ऑपरेशनल नहीं है, ये नहीं चल रहा है, मुझे लगता है जब ये चलेगा तो ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। यहाँ चार हाथियों वाला ये जो फाउंटेन है ये वाकई बहुत खूबसूरत लग रहा है। साथ ही एक बड़ी सी अट्टालिका है जो कि अच्छी लग रही है। अगर आप देखेंगे स्काई के साथ तो इसका आर्किटेक्चर काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। चलिए अब चलते हैं हम गेट की तरफ और patrika gate पर लगभग हम पहुंच चुके हैं। आप देख सकते हैं इसके बाहर भी बैठने के लिए काफ़ी सारी जगह है, सीढ़ियां हैं और ये जो जगह है जिन पे शेड बना हुआ है, यहाँ पर भी आप किसी भी वेदर में बैठ सकते हैं। कोई भी टाइम हो, मॉर्निंग हो या नाइट, इवनिंग, हर टाइम यहाँ पर आप बैठ सकते हैं। यहाँ पर आने के लिए कोई एंट्री फीस नहीं है, आप यहाँ पर कभी भी किसी भी टाइम पे आ सकते हैं, कोई मना नहीं करता, चौबीसों घंटे ये खुला रहता है। तो चलिए चलते हैं patrika gate के अंदर और ये है राजस्थानी रजवानों की कहानी। गेट का हर कॉलम, हर पैनल बहुत ही खूबसूरत होने वाला है। ये जो patrika gate की चित्रकारी है ये वाइब्रेंट है, आई कैचिंग है। बाहर आपको बड़ा बड़ा सा ये पत्रिका गेट लिखा हुआ मिल जाता है, इसके साथ भी फोटोग्राफ काफ़ी खूबसूरत आती है। नाइट में ये जगह और ज़्यादा सुंदर हो जाती है। अगर आपको अंदर की चित्रकारी देखनी है तो मॉर्निंग का टाइम बेस्ट रहेगा। नाइट में आप बाहर बैठ के एंजॉय ज़रूर कर सकते हैं, पर गेट के अंदर इतना सब कुछ देखने के लिए है जो नाइट में बिल्कुल भी आपको ठीक से नहीं दिखाई देगा, तो मॉर्निंग में आप आइएगा यहाँ पर। तो ये गेट के जो चित्रकारी है ये कितनी वाइब्रेंट है, कितनी आई कैचिंग है, कितने सारे कलर्स से बनी हुई है। यहाँ हर रंग का एक स्पेसिफिक मीनिंग है और ये सब मिलकर rajasthan की एक रंगीन कल्चर को तो दिखाते ही हैं। इस गेट पर गुलाबी, पीला, नीला, हरा और लाल रंग कितना सारा यूज हुआ है जो इसको इतना वाइब्रेंट बनाता है। जो ये गेट है इसका रंग पिंक है, पर हवा महल से काफ़ी हल्का शेड है इसका। इसे दूसरा हवा महल भी कहते हैं। बहुत ही जल्दी ये जगह इंस्टावर्दी प्लेस बन गई और जिसकी वजह से हवा महल से भी ज़्यादा लोग यहाँ पर आने लग गए हैं।
और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सबके हाथ में कैमरा या फिर रील्स बनाते हुए लोग हर जगह आपको दिख जाएंगे। ये जगह बहुत ही ज़्यादा फोटोजेनिक जगह है, तो यहाँ आने का तो बनता ही बनता है। यहाँ पर बहुत ही अच्छे विविड कलर्स हैं। गेट के हर कॉलम, हर पैनल पर रजवाड़ों की अलग-अलग कहानियाँ दिखाई दे रही हैं। इसमें अजमेर, उदयपुर, जोधपुर, बीकानेर और जयपुर के महाराजाओं का इतिहास है और कहानियों के चित्रकारी के माध्यम से आपको दिखाया गया है। ये जो चित्रकारी है ये आपको rajasthan के शाही इतिहास की यात्रा पर ज़रूर ले जाएगी। यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ट्रेडिशनल मोटिव्स और पैटर्न्स का यूज़ किया गया है। गेट की चित्रकारी आप देखिए, यहाँ ट्रेडिशनल राजस्थानी मोटिव्स हैं, एलिफेंट्स दिख रहे हैं आपको, कैमल्स, पीकॉक और यहाँ पैलेसेस भी दिखाए गए हैं। ये मोटिव्स राजस्थानी कल्चर और विरासत के प्रतीक हैं। और ये जो गेट है इनका आर्च देखिए, हर हिस्सा कितना सुंदर है। साथ ही ये बहुत ही इंटीग्रेटेड पैटर्न्स और ज्योमेट्रिकल डिज़ाइंस गेट को एक रॉयल टच देती हैं। अगर आप आर्किटेक्ट के स्टूडेंट हैं या फिर आर्ट लवर हैं तो ये जगह आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट होगी। patrika gate की चित्रकारी अगर आप देखेंगे, इसके साथ साथ जो यहाँ पे नेचर है, यहाँ पे जो प्रकृति है, ये इसके सुंदरता को इतना ज़्यादा बढ़ा देती है। दूसरी तरफ रोड चल रही है, आप देखेंगे यहाँ पे इतनी सारी ग्रीनरी है, स्क्वायरल मिल जाएंगी, बर्ड्स मिल जाएंगी और आपको यहाँ ढेर सारा सुकून मिलने वाला है। ये जो यहाँ पर इतनी कलरफुल चित्रकारी की गई है इस ग्रीनरी के बीच में, ये अपने आप में एक अलग ही सुकून देता है। यहाँ पर जितनी भी rajasthan के लोक जीवन में चीज़ें हैं, महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, वो सारी यहाँ पर बनाई गई हैं, जैसे कि हाथी है, घोड़े हैं और ये बहुत सुंदर सुंदर से चित्रकारी की गई है। यहाँ के जो म्यूरल्स हैं वो फेस्टिवल और ट्रेडिशंस को दिखाते हैं। गेट पर आप देख सकते हैं rajasthan के पर्व और परंपराओं के हिसाब से डिपिक्ट किया गया है। यहाँ पर कई सारे होली, दिवाली, तीज और गंगौर जैसे त्योहारों की भी चित्रकारी दिख रही है। ये जो म्यूरल्स हैं ये rajasthan की लोक संस्कृति और जीवन शैली को भी दिखाते हैं। ये गेट की एस्थेटिक अपील को और भी ज़्यादा इन्हेंस कर देते हैं। ये सब यहाँ के लोक कलाकारों ने बनाया है और ये देख के लगता है कि इन लोगों ने यहाँ पर अपनी पूरी भावना और समर्पण के साथ काम किया है, क्योंकि हर कोना इतना खूबसूरत बनाया गया है कि आपका दिल ही नहीं भरेगा। अगर मैंने बोला ना आप आर्ट लवर हैं तो आपका दिल तो यहीं बैठ जाएगा। काफ़ी ज़्यादा देर तक आप हर गेट को, हर कॉलम को, हर आर्च को निहारने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर कहीं कुछ नहीं छूटा हुआ है। हर तरफ कुछ ना कुछ डिज़ाइंस आपको देखने को मिल जाती हैं। इतनी सारी चित्रकारी और इतने ब्यूटीफुल कलर्स हैं यहाँ पर कि आप एक एक कोने से आपको प्यार हो जाएगा। ये जगह rajasthan की सही रूप में एक जीती जागती तस्वीर है, क्योंकि ये जगह पे आने के बाद में आपको हंड्रेड परसेंट राजस्थानी वाला फील आने वाला है। अगर आप यहाँ पर आ रहे हैं तो कोशिश करिए थोड़े ट्रेडिशनल ड्रेसेस लेके आएँ ताकि आपकी रील्स बहुत खूबसूरत बनेंगी, क्योंकि यहाँ पर इतने सारे कलर्स के बीच में वेस्टर्न वेयर का तो कोई मतलब ही नहीं बनता। आप यहाँ पर जब भी आए ना, खूब ढेर सारे ट्रेडिशनल चीज़ों में अपने शूट करवाएं, आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी ये जगह। अगर आप कभी भी jaipur आते हैं तो मैं रिकमेंड करूँगी इस प्लेस पे ज़रूर आइए, क्योंकि ये जगह आपको ना मजबूर कर देगी यहाँ पर कुछ टाइम बिताने के लिए। मे बी आप पूरा दिन भी यहाँ निकाल सकते हैं। अगर आपको इंटरेस्ट कम आया तो इसके आसपास आप और कई सारी चीज़ें हैं, बहुत कुछ है यहाँ पर करने के लिए, वहाँ भी आप जा सकते हैं। फटाफट से आप गेट तो बहुत जल्दी विजिट कर लेंगे, पर अगर आपका दिल लग गया, आप यहाँ पर रुक गए तो बहुत सारा समय बिता सकते हैं। अदरवाइज़ आप एक दो घंटे में यहाँ से फ्री होकर यहाँ का सबसे बड़ा मॉल देख सकते हैं, तो वो भी मैं आपको अगले वीडियो में दिखाऊंगी। बाकी jawahar circle पे करने के लिए आपके पास बहुत कुछ है, खाने पीने घूमने फिरने की जगह है ये। और इस जगह पे आकर आपका जो डे है वो वाकई बहुत ही अच्छा बीतने वाला है, क्योंकि ये जो patrika gate है ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा नेचर के करीब है। सो आपको ये एक पूरा दिन आपको यहाँ पर बीत जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि आपको यहाँ बहुत सारा सुकून मिलने वाला है, बहुत सारी खुशी मिलने वाली है। शाम को अगर आप यहाँ पर रुकते हैं तो म्यूजिकल फाउंटेन का आनंद ज़रूर लें। शाम में यहाँ पर सामने बच्चे स्केटिंग करते रहते हैं, मतलब शाम तो यहाँ की और ज़्यादा खूबसूरत लगती है। तो आप कुछ इस तरह से अपना प्लान कर सकते हैं कि आप डे टाइम में तो यहाँ पे रहें ही, साथ ही आप शाम भी यहाँ पर बिता सकें। तो यहाँ आप कब आ रहे हैं ये मुझे ज़रूर कमेंट में बताइए। अगर आप यहाँ पर आ चुके हैं तो भी मुझे यहाँ के एक्सपीरियंस के बारे में बताइए। आप इस जगह को क्या रेट करना चाहेंगे, आपकी नज़र में इस जगह की रेटिंग क्या होनी चाहिए। मेरे नज़र में तो इस जगह की रेटिंग फाइव आउट ऑफ फाइव है। और पूरे के पूरे jawahar circle की रेटिंग की अगर बात की जाए तो मैं इसे फोर पॉइंट फाइव की रेटिंग तो दे ही दूंगी। ओवरऑल patrika gate jaipur एक मस्ट विजिट डेस्टिनेशन होने वाली है। rajasthan के रिच कल्चर हेरिटेज को अगर आप एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो ये एक बेस्ट स्पॉट है। इसके स्टनिंग आर्किटेक्चर, वाइब्रेंट कलर्स और रिच हिस्ट्री इसे एक मेमोरेबल एक्सपीरियंस बनाते हैं। अगर आप jaipur में हैं तो प्लीज़ अपनी ट्रैवल आइटनरी में इस जगह को ज़रूर से शामिल करिए, क्योंकि आपने बहुत बार hawamahal और बाकी चीज़ें देख ली होंगी। तो इस जगह पे आइए, यहाँ पर फोटोग्राफी करिए, इसके एस्थेटिक्स को फील करिए। और फोटोग्राफर्स के लिए तो ये जगह हेवन है, क्योंकि इसका हर कॉर्नर एक परफेक्ट शूट के लिए रेडी है। तो आप कब आ रहे हैं अपने कैमरे को रेडी करके, क्योंकि गेट है बहुत ही ज़्यादा ब्राइट, बहुत ही ज़्यादा यूनिक डिज़ाइन से लैश है। ये एक परफेक्ट इंस्टाग्राम स्पॉट तो है ही।
साथ ही आपकी शाम को ये बना देगा बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, क्योंकि तब होंगी लाइट्स ऑन और ये गेट बहुत ज़्यादा रॉयल और मैजेस्टिक लगेगा उस टाइम पे। आप देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ शाम का नज़ारा कुछ ऐसा होता है। तो पत्रिका गेट एक आर्किटेक्चरल मार्वल ही नहीं है, बल्कि ये rajasthan का कल्चर है, हेरिटेज है, जिसको प्रमोट करता है। और अब यहाँ पर काफ़ी सारे लोग आने लगे हैं। यहाँ पर जो लोक कलाकारों यानी आर्टिस्टों का आर्टवर्क है वो आप देखिए, ये जगह कल्चर और हेरिटेज के लिए पूरे वर्ल्ड में फेमस है। यहाँ पर बाहर बाहर से लोग आते हैं, तो हम लोग क्यों नहीं यहाँ पर जाकर यहाँ का मज़ा लेते हैं। तो इसी के साथ मैं आपको अगले वीडियो में jaipur का एक अलग पहलू दिखाने के लिए तैयार रहूँगी। प्लीज़ अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल हिट कर दीजिए ताकि आपको आगे के अपडेट्स भी मिलते रहें। Thanks for watching. और हाँ, जाने से पहले अगर आपने नहीं किया है लाइक तो लाइक करने के साथ कमेंट बॉक्स में कुछ नहीं लिखने का मन है तो एक प्यारा सा दिल पत्रिका गेट के लिए बना दीजिए। Bye bye.